उसका भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। बच्चों के साथ वो जो है गली में खेल रहा है। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पे जिसका नाम है Himachali vlogger saroj. तो डियर फ्रेंड्स, अभी है Evening का टाइम और बाहर मैं खड़ी हूँ और आज का व्लॉग जो है मैंने पूरा दिन कुछ भी व्लॉगिंग नहीं की। मैंने सोचा अभी जो है थोड़ा सा जो है व्लॉग शूट कर लेती हूँ। तो कोमल बेबो कर रहे हैं अपनी स्टडी और पारस खेल रहा है नीचे अपने फ्रेंड्स के साथ, और इसलिए जो है ना मैं बाहर थोड़ी देर अपना वॉक भी कर लेती हूँ और नीचे उसका भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। बच्चों के साथ वो जो है गली में खेल रहा है। और आज ना मतलब थोड़ी ठंडी हवा चल रही है तो मौसम थोड़ा अच्छा है। और अभी मैं सोच रही थी कि कुछ ना खाने के लिए बना लेती हूँ, शाम के टाइम कुछ मन करता है ना खाने का, तो सोच रही थी कि क्या बनाऊँ। आजकल ना जैसे ज़्यादा तला हुआ भी खाने का मन नहीं करता, लेकिन आज थोड़ा मौसम अच्छा है तो सोच रही हूँ कुछ बना ही लेती हूँ, पकौड़े शकौड़े। तो चलिए अभी चलते हैं किचन में और देखती हूँ क्या बनता है। तो अंदर चलते हैं बाद में, पहले मैं पारस को देख लेती हूँ और नीचे सब्जी वाला आया है, सब्जी भी देख लेती हूँ जरा क्या क्या सब्जी है उसके पास। वो देखना पैर से रगड़ रहे। पारस कहाँ है पारस?
शिमला मिर्च आ गया, कद्दू, प्याज, टमाटर।
तो डियर फ्रेंड्स, अंदर आके जो है यहाँ पे मैंने घिया कद्दूकस कर लिया है। ये जो है ना गोल वाला जो घिया था वो है ये। और यहाँ पे जो है ऑयल रख दिया है मैंने गरम करने के लिए। और ज़्यादा तामझाम मैं इसमें कुछ नहीं करने वाली हूँ, सिर्फ मैं प्याज डालूंगी और हरी मिर्च जो कि मैंने यहाँ पे कट कर ली है। तो अभी मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ फटाफट से और जो है पकौड़े फिर हमारे घी के बनेंगे। पहले सोचा था कि कोफ्ते बनाएंगे, फिर मूड जो है चेंज हो गया कि अभी हम जो है कोफ्ते प्लस पकौड़े ही हुए वैसे भी ये। तो अभी जो है मैं इनको मिक्स करके जो है बना लेती हूँ।
तेल हो गया है गरम और बैटर यहाँ पे हो गया है मिक्स। तो चलिए अभी बनाते हैं गर्मा गर्म पकौड़े और फिर बुलाती हूँ नीचे से पारस को।
तो तेल ना काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया था और कढ़ाई भी हमारी बड़ी है और ज़्यादा तो ये पकौड़े वैसे भी नहीं बनने थे क्योंकि आधा सा जो गोल वाला छोटा घी होता है ना वो आधा सा ही पड़ा था। तो बस जितने भी थे ना मैंने सारे एक बार में ही इसमें डाल दिए थे और मैंने कर दिया सिम गैस को। तो ये जो था ऑयल जो है ठंडा हो गया क्योंकि इसमें ये जो पकौड़े थे ये ज़्यादा हो गए। और फिर जो है मैंने आंच को थोड़ा सा बढ़ाया और इनको जो है पकने के लिए छोड़ दिया। और मैंने सोचा जो बर्तन है ना उनको साथ के साथ धो देती हूँ, क्योंकि अगर हम साथ के साथ बर्तनों को धो देते हैं ना तो हमारी किचन भी साफ़ सुथरी रहती है और हमारा जो है जो हमारा काम बढ़ता है ना वो भी हमारा कम हो जाता है।
मम्मी मैं घर आ गया।
ओके, हाँ जी, मैंने कुछ बनाया आपके लिए, देखो।
मामी आप क्या कर रहे थे? पकौड़े।
हाँ, अभी जाओ पहले हाथ पैर धो और फिर उसके बाद आ जाओ, ठीक है?
Thank you. ओके.
तो यहाँ पे बच्चे तो मेरे वैसे भी चाय नहीं पीते हैं, तो चाय तो और आज मैंने भी अपनी चाय स्किप कर दी है, तो इसलिए जो है ना हमने बनाया है रूह अफ़ज़ा। तो ये जो है बिना आइस के मैंने इनको बनाया है क्योंकि तले हुए पकौड़े हैं ना, तो उसके साथ जो है मैंने सोचा बिना आइस वाला जो है इनको ये रूह अफ़ज़ा दे देती हूँ। और बस जी अभी ये सारा कुछ रेडी है, तो चलिए चलते हैं, अब करते हैं पार्टी। आप लोग भी हमारे साथ आ जाइए।
तो डियर फ्रेंड्स, पकौड़े बनाने के बाद जो है मैंने की डिनर की तैयारी और डिनर जो है बन गया है और हमने जो है खा भी लिया है। वो जो है मैंने आपके साथ शेयर नहीं किया है, नहीं तो पूरी वीडियो में फिर खाना ही खाना हो जाता। तो मैंने सोचा आज जो है आपके, तो मैंने सोचा डिनर रहने देती हूँ शेयर करने, और आज जो भी मैं आप रात को जो है स्किन केयर करती हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। तो अभी ना किचन वगैरह मेरी साफ़ हो गई है और बच्चे कर रहे हैं स्टडी दूसरे रूम, और मैं आ गई हूँ यहाँ पे इस रूम में। मैंने सोचा मैं जो है व्लॉग अपना जो भी रहता है उसको जो है शूट करके फिर जो है एडिटिंग कर लेती हूँ। तो अभी जो है चलिए कर लेती हूँ मैं फेस वॉश। तो जी अभी मैं फेस वॉश करके आ गई हूँ और ब्रश वगैरह मेरा हो गया है। और मेरा फेस वॉश जो है ना ये है, ये देखिए उल्टा दिख रहा होगा ना आपको, ये है Joy skin fruit brightening, Joy का है ये, और ये बहुत अच्छा है और बहुत अच्छी फ्रेशनेस इससे आती है। और उसके बाद जो है ज़रूरी होता है मॉइस्चराइज़र, जो कि मैं ये जॉय का ही है, इसका जो है स्टिकर में निकल गया है। तो ये ना बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। इससे जो है अगर आप कंटिन्यूली इसको यूज़ करते हैं ना, आपकी स्किन में कोई दाग धब्बे वगैरह नहीं रहते हैं। और मैं काफ़ी टाइम से जो है इसी को जो है इस्तेमाल करती हूँ। और मॉइस्चराइज़र जो है ज़रूर करना चाहिए सोने से पहले, और जो भी मेकअप वगैरह लगा हो ना उसको धो के ही जो है सोना चाहिए। और मैं ज़्यादा जो है डेली जो है ज़्यादा मेकअप वगैरह नहीं करती हूँ। और सिंदूर और लिपस्टिक तो हमारे जो है हिमाचल में कंपल्सरी है। मतलब हम लोग लेडीज़ लोग जो है हमेशा ये 2-3 चीज़ें जो है मेकअप करके रखते हैं और करना भी चाहिए हर लेडी को जो भी मैरिड है, क्योंकि देखिए भगवान ने जो है ये 16 श्रृंगार जो है हमें बख्शा है, तो इसे ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसलिए जो है बिंदी, लिपस्टिक, सिंदूर ये मेरा जो है डेली मेकअप रहता है। और क्रीम जो है मेरी लैक्मे की मैं इस्तेमाल करती हूँ दिन को, लैक्मे 9 to 5, उसमें जो है हल्का फाउंडेशन भी रहता है तो चल जाता है, वो वाली क्रीम मैं यूज़ करती हूँ। और बाहर जाना हो तो सनस्क्रीन लोशन जो है लैक्मे का वो वाला इस्तेमाल करती हूँ। तो अभी जो है स्किन का तो हो गया, अभी जो है मुझे लगाना है बालों में तेल, क्योंकि कल है वेडनेसडे और मुझे धोने हैं बाल। तो बालों के लिए जो है ना गर्मियों में मैं जो है ये आलमंड ऑयल इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा चिपचिपा भी नहीं होता और सही रहता है गर्मियों में। क्योंकि गर्मियों में यार एक तो तेल लगाने का मन ही नहीं करता क्योंकि गर्मी इतनी होती है ना। लेकिन आज जो है मौसम थोड़ा अच्छा है और काफ़ी दिन मुझे ऑयलिंग करे हुए हो गए, तो मैंने सोचा आज जो है ऑयलिंग भी कर ही लेती हूँ। और वैसे तो नहाने के 1 घंटा 2 घंटा पहले जो है ऑयलिंग कर लो तो भी बेटर रहता है, लेकिन आज मैं सोच रही हूँ अच्छे से खूब सारा तेल लगा के जो है पूरी रात जो है अपने बालों में रहने दूँ। और तो पहले मैं कॉम्ब कर लेती हूँ और उसके बाद जो है ऑयल लगाती हूँ। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है स्किन केयर के साथ जो है हेयर केयर भी होगी है। बालों को अच्छे से तेल लगा दिया है। वैसे नहाने से जो है 2 घंटा पहले भी आप तेल लगा सकते हो, लेकिन थोड़े थोड़े दिनों बाद ना आपको पूरी रात के लिए भी बालों में तेल ज़रूर छोड़ना चाहिए। तो काफ़ी टाइम मुझे हो गया था रात को ऑयल लगाए हुए, तो मैंने सोचा जो है आज लगा लेती हूँ। और अभी ना व्लॉग की एंडिंग भी मैं यहीं पे कर दूँगी। I hope आपको जो है मेरा ये छोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा। और अभी मैं करूँगी व्लॉग की एडिटिंग। और आंखें देखिए कैसी हो रही है, नींद जो है आंखों में भरी पड़ी है, क्योंकि आज दिन को भी मैं सो नहीं पाई हूँ, रेस्ट नहीं हुआ है। कुछ ना कुछ अपना अगर मैं स्टिचिंग का करने लग जाती हूँ ना, फिर जो है नींद नूंद सब मेरी उड़ जाती है। तो बस इसी में जो है पूरा दिन निकल गया। और तो ज़्यादा बातें न करते हुए अभी जो है व्लॉग की एंडिंग कर देते हैं। और आप सब लोगों से मैं एक रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करें, तो वीडियो की एवरेज जो है ना वो डाउन चली जाती है अगर आप स्किप करते हो।
आपको जब भी टाइम लगे और जैसे भी टाइम लगे तो वीडियो को पूरा ही आप देखें, तभी आपका सपोर्ट मिलेगा। नहीं तो स्किप करोगे तो वो तो फिर वीडियो डाउन में चली जाएगी और वाईटी उसको आगे ही नहीं भेजेगा। तो अभी जो है ज़्यादा बातें न करते हुए ब्लॉग की एंडिंग कर देती हूँ। फर्स्ट टाइम कर रहे हो विजिट तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन के साथ बेल को कीजिएगा ऑल पे सिलेक्ट, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले, आपको मेरा चैनल सर्च ना करना पड़े। और आपको जो है लाइक ज़रूर करना है और वीडियो को शेयर ज़रूर करना है और सब्सक्राइब भी करना है, क्योंकि देखिए सब्सक्राइब आप करते हो तो हमारी फैमिली बड़ी होती है और लाइक करते हो तो हम मोटिवेट होते हैं कि हाँ ठीक है, हम लोग जो है अच्छा काम कर रहे हैं, हमारे जो है काम को पसंद किया जा रहा है और फिर जो है हम अच्छे से अच्छा व्लॉग जो है बनाने की कोशिश करते हैं। और नहीं लाइक नहीं होता है, व्यूज़ नहीं होते हैं तो फिर हमारा मन भी नहीं करता है वीडियोस बनाने को। और बहुत सारे जो है छुपे रुस्तम जो है मेरे चैनल में जो है मैं विजिट करते हैं, वीडियो वॉच करते हैं, तो मैं उनको एक ही चीज़ कहूँगी कि सब्सक्राइब करो। तो सब्सक्राइब और लाइक करने के कोई पैसे नहीं लगते हैं। Bye bye, thanks for watching and thanks for your lovely support. Bye bye.